तो भाइयों आज मार्केट से सत्रह हज़ार के आसपास का लॉस बुक किया गया है। अब इस लॉस को बुक करने में मेरी दो सबसे बड़ी गलती रही है। पहली गलती तो यह है कि सिर्फ मैं एक ही इंडेक्स के पीछे लगा रहा सारा दिन, और वह था बैंक एक्स। और दूसरी गलती यह है जो हर एक ट्रेडर करता है, मार्केट के अंदर मैंने ओवर ट्रेडिंग की है। सत्रह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये तो हाथ से गई ही है, साथ में हमें यहाँ पर अपना ब्रोकरेज चार्ज भी पे करना पड़ेगा, यानी कि करीबन दो से तीन हज़ार रुपये का यहाँ पर ब्रोकरेज चार्ज भी लगेगा, क्योंकि ये जो लॉस हुआ है इस लॉस के पीछे करीबन करीबन दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट था। अब यहाँ पर मेरी चारों ट्रेड आप लोग देख सकते हो। देखो एक ट्रेड में मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है छः हज़ार पाँच सौ बहत्तर रुपये का। अब जब मैंने यहाँ पर अपना पैसा इन्वेस्टमेंट किया था दो लाख रुपये, तो यहाँ पर भी सबसे बड़ी गलती ये हो गई कि सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये यहाँ पर एग्जीक्यूट हो पाए थे। यहाँ पर एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये यहाँ पर एग्जीक्यूट हुए ही नहीं थे, ऑर्डर रिजेक्ट हो गया था। आप लोग देखो यहाँ पर एक सौ अड़तालीस रुपये के आसपास प्रीमियम बाय किया गया था और एक सौ सतहत्तर के आसपास यहाँ पर सेल किया गया। अगर यहाँ पर करीब करीब मेरा दो लाख रुपया इन्वेस्टमेंट हो जाता तो मुझे करीब करीब यहाँ पर बीस हज़ार रुपये से ऊपर का प्रॉफिट जनरेट होता, जो मेरे लिए काफ़ी अच्छा था आज के दिन। मैं हमेशा अपने फंड का दस से बीस परसेंट तक का प्रॉफिट जनरेट करता हूँ, उसके बाद मार्केट को एग्जिट कर देता हूँ। तो आज मार्केट के अंदर यहाँ पर भी थोड़ा लक ने साथ नहीं दिया और ये चार ट्रेड तो आप लोग देख ही रहे हो। अब देखो आपको दिखाता हूँ कि मैंने कैसे कैसे ये ट्रेड लिए और किस वजह से मुझे यहाँ पर लॉस हुआ। देखो एक ट्रेड आपको यहाँ पर निफ्टी में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर निफ्टी में मैंने जो ट्रेड लिया है तीन बजे के आसपास ट्रेड लिया था। अब ये ट्रेड क्यों लिया देखो आपको दिखा देता हूँ। देखो जब मैंने देखा कि निफ्टी के अंदर मुझे ट्रेड करना चाहिए क्योंकि निफ्टी साइडवेज की तरफ वर्क कर रहा था, तो मुझे लगा कि निफ्टी यहाँ पर पाँच सौ के आसपास जरूर जाएगा। और चार सौ सतहत्तर अगर आप हमारे कोर्स को बाय किए हुए हैं तो आप लोगों को पता होगा कि हमेशा ये जो सतहत्तर का पॉइंट ऑफ वैल्यू होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो मैंने सोचा कि मार्केट चार सौ का ब्रेकडाउन तो करेगा नहीं क्योंकि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। और मार्केट के अंदर ये जो स्विंग दिखाई दे रहा था ये मुझे हायर हाई में दिखाई दिया, तो मैंने देखा कि मार्केट में कहीं ना कहीं मुझे एक अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है। जैसे ही मार्केट में तीन बजे की कैंडल ओपन होती है, मैंने सीधा अपना स्टॉप लॉस लगाकर यहाँ पर अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट किया, ठीक है। स्टार्टिंग में तो तीन बजे के बाद मार्केट के प्रीमियम्स ने हमें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई। मैं खुश होने लगा कि मार्केट में अब ये ट्रेड मेरे फेवर में है, जो मेरा लॉस हो रहा है वो कहीं ना कहीं रिकवर हो जाएगा, क्योंकि तीन बजे तक मेरा ज़्यादा लॉस नहीं था, ठीक है। ये बारह हज़ार रुपये का जो आप लॉस देख रहे हो निफ्टी के अंदर, ये तीन बजे के आसपास हुआ है। तो यहाँ पर सीधा मेरा फिर से स्टॉप लॉस हिट हो गया और वापस से ये कैंडल रिकवर हुई है। तो निफ्टी के अंदर मेरा कॉल साइड का जो व्यू था, ठीक है, वो मज़ा नहीं आया। अब देखो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कैंडल्स तो बने कॉल साइड के लिए, लेकिन जो प्रीमियम्स थे, ठीक है, प्रीमियम्स के अंदर तेज़ी नहीं दिखाई दी गई, ठीक है। अगर प्रीमियम्स के अंदर तेज़ी दिखाई दे जाती तो कहीं ना कहीं मेरा लॉस होने से बच जाता। आप लोग देख सकते हो प्रीमियम सीधा एक सौ अट्ठावन रुपये से, ठीक है, एक सौ छियासठ के आसपास ट्रेड करता रहा। और आप लोग जानते ही हो कि तीन बज के पंद्रह मिनट के बाद बहुत रिस्की मार्केट हो जाता है। तो ये आपको तीन चार कैंडल्स दिखाई दे रहे हैं जिनके अंदर प्रीमियम्स में कोई तेज़ी हमें देखने के लिए नहीं मिल रही है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बैंक एक्स के ट्रेड हैं वो भी आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं।
देखो ये बैंक एक्स का ट्रेड आप देखो, जहां पर भी मैं ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा था वहां पर कहीं ना कहीं एसएल हिट हो ही रहे थे। पहला लॉजिक यहाँ पर यह था कि मार्केट में सपोर्ट था, सपोर्ट का ब्रेकडाउन हुआ, ठीक है। और जैसा मैं समझता हूँ कि मार्केट अगर सपोर्ट के पास कंसोलिडेट कर रहा है और वापस से इसका ब्रेकडाउन करता है तो ये एक जेन्युइन ब्रेकडाउन कहलाता है, लेकिन ये मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। तो जैसे ही इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन हुआ, मैंने फिर से यहाँ पर पुट की खरीदारी की, ठीक है। और फर्स्ट कैंडल का ये जो लो था, ठीक है, ये मैंने एसएल रख लिया, वापस से मार्केट ने यहाँ पर मेरा एसएल हिट किया। फिर अगेन मैंने यहाँ पर फिर वापस से पुट की खरीदारी की, ठीक है, फिर वापस से मेरा एसएल हिट हो गया। तो यहाँ पर कोई बड़ा मूवमेंट नहीं बन पाया मेरा बैंक एक्स में भी। लेकिन हाँ, मैं मिड निफ्टी की तरफ श्योर था कि अगर मिड निफ्टी में अच्छी ट्रेड बनेगी तो कहीं ना कहीं 11,024 के नीचे बनेगी। अगर 11,024 का मिड निफ्टी ब्रेकडाउन कर देता है तो बहुत ईजिली मुझे यहाँ पर दस हज़ार नौ सौ छियानवे सत्तानवे का ये जो लेवल है कहीं ना कहीं यहाँ तक मुझे मार्केट दिखाई देगा। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि ये जो 11,000 का लेवल है, जो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, मिड निफ्टी आज के दिन इसको ब्रेकडाउन कर सकता है, क्योंकि मिड, मिड निफ्टी में मुझे लगातार एक डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा था और ऐसा लग रहा था कि मिड निफ्टी आज के दिन 11,000 के लेवल का ब्रेकडाउन ज़रूर करेगा, जो कि मिड निफ्टी ने नहीं किया। पूरे दिन मिड निफ्टी साइडवेज रहा, कोई बड़ा मूवमेंट नहीं आया, बस मॉर्निंग में ही ट्रेड था। देखिए, मैं ना हमेशा एक चीज़ फॉलो करता हूँ कि मैं मार्केट के अंदर 11 से 12 बजे तक अपना प्रॉफिट बना लेता हूँ, लेकिन आज लॉस के कारण मैंने एक ट्रेड 3 बजे के आसपास एग्जीक्यूट किया, काफ़ी समय बाद किया था, लेकिन उसमें भी मुझे लॉस ही हासिल हुआ। तो आप मेरी गलतियों से ये सीख सकते हो कि आप ये गलती कभी मत करना, कभी एक ही इंडेक्स में मत बैठे रहना, ठीक है। दूसरी गलती यह है कि ओवर ट्रेडिंग मत करना, ठीक है। और तीसरी गलती यह है कि जब लेवल्स पर मार्केट आए, ठीक है, रिट्रेसमेंट करे तभी यहाँ पर ट्रेड करना। मैं तो हमेशा आ, ऐसी ट्रेड करता हूँ, बस आज थोड़ी सी ये गलती हुई है कि मैंने यहाँ पर रिट्रेसमेंट का वेट नहीं किया, क्योंकि लॉस था, मैं लॉस को रिकवर करने के चक्कर में और बड़ा लॉस करके बैठ गया, ठीक है। तो आप प्लीज़ इस तरह की गलती मत कीजिएगा। और बस यही है, ठीक है, एक्सपीरियंस से आप लोग सीखोगे ट्रेडिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और दुआ करना यार ये लॉस रिकवर हो जाए, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है, छोटा लॉस है, कल इसको रिकवर कर लेंगे और इससे ज़्यादा प्रॉफिट बनाएंगे, ठीक है। मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.